शहर की ताजा खबरे देखने के लिए इनवी से न्यूज को यूटूब पर लाइक करें सब्सक्राइब करें साथ ही बेल आइकान दबाना ना भूले लोगडाउन के मद्दनजर श्री सत्यसाय सेवा समिती नाकपूर की ओर से ग्रामिन परिसर में जाकर राशन कीट का वितरन किया गया सत्यसाय समिती ने ससेगाव, मंडिगाव, सीतापूर, उम्रेड रोड नजदी की परिसर में जाकर तगरिबन देड सोराशन की ट्वितरित किये है गौर्तलब है जब से लॉक्टाउन हुआ है तब से नीजी और सारवजनिक संस्थाव ने जरूरत मंदों की मदद की है संस्थाव के जरिये राशन कीट, स्वास्थ कीट और अन्य जरूरती सामान ने दिया जा रहा है ताकि लोगों को इस महमारी के दोर में भटकना ना पड़े श्री सत्यसाई सेवा समिती ने इस ओर पहल करते हुए ग्रामिन परिसर में जाकर सामाजिक दूरी रखते हुए जरुरत मंदों को किट का वितरन किया है लॉक्डाउन का पाँचवा चरन शुरू है सरकार द्वारा कुछ रियायत देते हुए व्यवसाय शुरू किये गए है तो कुछ को रियायत मिलना अभी बाकी है और तो और कई लोग अब भी भटक रहे हैं जिने आसरे और जरुरती सामान भी मिलना बाकी है NBCN से दिपिका धनेश्वर की रिपोर्ट